देखो बेटा, Example 11.7 बहुत अच्छा है, पूरा कंडक्शन ही इसमें आपको सिखा देता है। ये आपके पास आयरन रॉड है जिसका टेम्परेचर अगर हम T1 मान लें 373 केल्विन अर्थात 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे है, और ये जो एंड है जिसमें आपका एक ब्रॉस की रॉड जुड़ी हुई है, इसका टेम्परेचर अगर हम T2 कह दें तो ये आपका 273 केल्विन यानी 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे है। तो क्या होगी, हीट ज़्यादा टेम्परेचर से कम की तरफ यानी यहाँ से ट्रांसफ़र होगी। जंक्शन पे टेम्परेचर अलग होगा, वो भी आपको पूछ रहा है निकालने को कि भाई साहब जंक्शन का टेम्परेचर बताइए। साथ में आपने कहा इसकी थर्मल कंडक्टिविटी K1 है, इसकी K2 है, तो पूरे सिस्टम की थर्मल कंडक्टिविटी जो K होगी वो कितनी होगी। जाहिर सी बात है दोनों रॉड किस में है, सीरीज में है, इस बात को ध्यान रखिएगा। और जो आपका रेट ऑफ चेंज है हीट जिससे फ्लो कर रही है वो आपको निकालना है। Am I right? मस्त काम बन गया। तीन चीज कर सकते थे, तीनों चीज आपको दिख रही है। आइए सबसे पहले इन्वर्जन टेम्परेचर या टेम्परेचर ऑफ the junction निकालते हैं। हाँ ध्यान दीजिए, देखिए देखिए L1 और L2 0.1 metre दे रखी है, L1 और L2 बराबर है। साथ में अगर आप एरिया भी देखें, एरिया ऑफ आयरन कितना है, 0.02 मीटर स्क्वायर दिख रहा है बेटा, और ब्रास का भी आपको मालूम है 0.02, यानी आप कह सकते हैं कि सर L1 L2 और A2 A1 A2 बराबर है। ऐसे सूरत हाल में आप कहते हैं कि जो हमारा इन्वर्जन टेम्परेचर है यानी जंक्शन का जो टेम्परेचर है वो T1 K1 T2 K2 upon K1 plus K2 होगा। केल्विन में दे ही रखा है आपने कहा 373, K1 आपने आयरन माना है, आयरन का कितना है बेटा 79 प्लस T2 आपका 273 है। मजबूरी है, 0 डिग्री होता केल्विन कर लेते, नहीं तो यहाँ 0 बन जाता बेचारा, उसका कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं होता। 109 अपॉन K1 plus K2। Solve कर लिया जाए। कैलकुलेटर जी थोड़ी सी मदद कर दीजिए हमारी, ताकि हम जल्दी से अपने रिजल्ट के पास पहुंच जाएं। 373 मल्टीप्लाई बाय 79 कितना हुआ? वो काफ़ी हुआ, 29,467 प्लस 273 मल्टीप्लाई बाय 109 29757, और इसको तो हम लोग जोड़ लेंगे, 9 दूनी 18, 7 और 1 8, तो ये तो बनी हुआ। यहाँ निकाल लें बेटा, अगला सवाल अगले पन्ने पर करेंगे। इसको जोड़ लेते हैं 29 467 से और डिवाइड कर देते हैं 188 से। ओ 315, am I right? Yes, ठीक है, 315.0 आ रहा है <clears throat> kelvin. तो आपने कहा सर ये 315 केल्विन हो गया। तो चलिए नंबर 3 वाला आपने सबसे पहले कर लिया, बहुत अच्छा किया। इसी की जरूरत थी, इसको निकालेंगे तभी आप ये rate of flow of heat निकाल पाएंगे बेटा। आइए अब क्या निकालना, के निकालना है। आपको हमने देखा है, बताया कि बेटा अगर L1 L2 और A1 और A2 बराबर हैं तो ऐसे सूरत हाल में आपका क्या हो जाएगा फार्मूला के का फार्मूला हो जाएगा 2 K1 K2 upon K1 plus K2। क्यों? मसला सीरीज का है, एक 79 है और दूसरा 109 है। यस, बस आपका काम बन गया, 79 प्लस 109। फिर again taking the help of calculator ji, 2 multiply by 79 multiply by 109, और ज़्यादा नहीं बना, 17,222, और ऑब्वियसली ये 188 जोड़ ही चुके हैं, डिवाइड कर दें, ये आ रहा है 91.6, am I right? Yes, बिल्कुल सही, कुछ था ही नहीं इसमें। यूनिट आप जानते ही हैं, यूनिट अगर ना याद आ रही हो तो आप यहाँ से याद कर लीजिए कि भाई साहब dQ by जो dt था, यहाँ से लिख देंगे तो यूनिट आपको पकड़ में आ जाएगी। जो rate of flow of heat है K time area delta T upon L होता है। तो ये मीटर स्क्वायर अपान मीटर है, मीटर मीटर कट जाएगा, ये केल्विन हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा, पावर हो गया, जूल है, जूल बट्टे सेकंड, जिसको आप वाट कर सकते हैं। और इधर से आएगा तो ये मीटर आएगा जो कि मीटर इनवर्स, और टेम्परेचर भी नीचे आएगा केल्विन इनवर्स। तो आपका काम बन गया।
आपने कहा सर हमको निकालना है हीट ट्रांसफ़र का जो रेट है वो बताना है कि साहब देख लीजिए, पहला पॉइंट देख लीजिए, current through the compound bar, तो जो heat Current यहाँ से जो फ्लो कर रही है वो कितनी होगी। चारों तरफ इंसुलेशन होता है, जो यहाँ से एंटर होगी वो यहाँ से निकलेगी और अंतोगत्ता अगर कहीं लॉस ऑफ हीट नहीं हो रहा है तो वही आगे बढ़ती चली जाएगी। तो काम बन गया आपका। आपने कहा इसका निकाल लीजिए यहाँ से लेके यहाँ तक का, जो कि आराम से हो जाएगा। और वैसे भी निकाल सकते थे, पूरा निकाल लीजिए क्योंकि अब तो के आ ही गया है आपके पास, अब तो के ही आ गया है। Am I right? बस ये है कि लेंथ वेंथ जोड़ना पड़ेगा, तो आप बेहतर होगा कि आप एक एक निकालिए यहाँ से यहाँ तक का और वही जाएगी। वैसे आप वो भी निकाल सकते हैं। हाँ, रेट ऑफ फ्लो, चलिए कहीं हो रहा होने दीजिए, उससे क्या मतलब। The heat current flow through the compound wire, तो आपने कहा हमारे को के पता ही चल गया है, हम आराम से निकाल लेंगे। यहाँ एरिया तो सेम है, L1 plus L2 और हो जाएगा। के अभी अभी निकाला आपने 91.6, एरिया आपका 0.02 है, टेम्परेचर 773 माइनस 273, L1 0.1 plus 0.1, अरे काम बन गया आपका। 0.02 था बेटा और ये 0.2 हो गया, ये 100 हो गया, ये तो बहुत अच्छा हो गया। ये निकाल लिया, इससे ये गायब हो गया, इससे ये गायब हो गया, तो आपका 196 जूल प्रति सेकंड या वाट होगा। है इतना? यस। तो देखिए तीनों चीज़ निकालनी थी, बड़े आराम से आपने निकाल ली कि भाई साहब जो यहाँ से फ्लो कर रहा है वो आपको निकालना है, और आप जानते हैं कि वो टेम्परेचर डिफरेंस एरिया के प्रोपोर्शनल के thermal conductivity और लेंथ के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो बेटा ये आपका एग्जाम्पल था 11.7 आपकी एनसीईआरटी किताब का, और आपने देखा कितनी आसानी से फार्मूला बेस था और आपने आराम से कर लिया।